जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? ओके, जब भी बर्ड्स हो music के बारे में आपसे शेयर किया जाता है, कॉलिंग के बारे में शेयर किया जाता है, वो तो करूंगा डेफिनेटली आज भी, लेकिन gaming के टाइम लेटेंसी का जो हाल है ना वो बुरा हो जाता है वायर के कंपैरिजन में। तो मैंने लास्ट टाइम ना OnePlus Buds Z जो आया था उसको टेस्ट नहीं किया था, लेकिन ये मेरे पास है OnePlus Buds Z2 या Z2, specially mention 94 millisecond ultra low latency. बाकी मेन हाईलाइट यहाँ पे 40 dB active noise cancellation, तीन माइक मिलता है, 11 mm का Driver है, 38 आवर्स का बैटरी बैकअप, उसके बाद I P fifty five वगैरह मेंशन है। तो मैं ना सबसे पहले बॉक्स में दिखा देता हूँ आपको क्या मिलता है। ये बड्स का केस है, इसको बाद में बात करते हैं। एक रेड केबल क्लब का कार्ड है, type A to type C cable है और टू पेयर ऑफ टिप्स है। और फन फैक्ट पता है क्या, मैंने जितने ब्रांड के आज तक टेस्ट किया ये पेयर ऑफ टिप्स मेरे काम नहीं आ पाते, क्योंकि मिडल साइज वाला आता है ना वो फिट आ जाता है मेरे। बढ़िया जगह से लगवाया था कान हमने। सबसे पहले तो मैं gaming प्रक्रिया शुरू करूंगा, लेकिन उससे पहले देख लो ये कैप्सूल शेप में आता है। I wish ये मैट फिनिश में होता तो उस पर ना ऐसे फिंगरप्रिंट वगैरह नहीं पड़ते, ये फायदा हो जाता है। लेकिन हाँ, यहाँ पर इसकी क्वालिटी अच्छी है, आवाज़ से आपको पता लग जाएगा। और यहाँ पे एक लाइट मिलती है, टाइप सी चार्जिंग है, ये पेयर या फिर रीसेट बटन कह सकते हो आप। और ये मैग्नेटिक होता है, जाहिर सी बात है। और मैं इसके बारे में बता देता हूँ पहले भाई, फिनिशिंग वगैरह में दिक्कत नहीं देखने को मिली मुझे। और ये प्लास्टिक का है, ये वाला जो बैक साइड है ना ये टच कंट्रोल है, जो दोनों में देखने को मिलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आई मुझे फिटिंग में। और कुछ इस तरीके का दिखेगा, आपको अंदाजा लग जाएगा। स्टैंडर्ड कनेक्टिविटी ओपन करते ही ऐसे कनेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा पहली बार, और ये इजीली कनेक्ट हो जाएगा। और आपके मन में अगर आ रहा है कि एक साथ भाई कितने डिवाइस से कनेक्ट हो सकता है, तो एक डिवाइस से कनेक्ट होगा, लेकिन जैसे आप दो से पेयर करते हैं ना, तो इस तरीके से अगर आप इसको कॉन्टिन्यूस प्रेस करके रखेंगे दूसरे डिवाइस पे स्विच कर जाएगा। तो अभी मैंने बड्स को डिस्कनेक्ट कर रखा है, अभी साउंड आएगी फ़ोन के माइक से। अब इसमें तो लेटेंसी नहीं मिलेगी ना, ये देखना आप। अब आप बड्स का फायर साउंड नोटिस करना। हर्षित ने अभी तक टेस्ट नहीं किया ना तुमने?
नहीं, मैंने नहीं।
और हर्षित बीजीएमआई प्ले करता है, मैं उसको प्ले करने के लिए दे रहा हूँ फ़ोन। और ये
Expired! Reloading! Clear! The blue team is unstoppable!
Latency check करना है, गेम के मजे नहीं लेने।
हाँ हाँ पता है मुझे, मुझे सही लग रहा है भाई। बस ये है कि बहुत हल्का सा लाइट सा फील होता है क्योंकि मैं उस पर खेलता हूँ ना मतलब हमेशा। लेकिन ये कि अगर आप यूज टू हो जाओगे ना तो ऐसा सच ये नहीं है कि आप खेल नहीं पाओगे, ऐसा कुछ नहीं फील होगा।
अब ये वाला साउंड आप माइक से सुनोगे डायरेक्ट।
Cover me! The blue team is In the lead. The blue team is unstoppable.
In short ये जो क्लेम कर रहे हैं ये फेक नहीं है, ये एक्चुअल में काम करता है। अब मैं हमेशा कहता था वायर वाला तो वायर वाला ही होता है, वो भी कहूंगा, वो तो मतलब एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट हो गई ना। लेकिन अगर आपके मन में आ रहा है कि आप वायरलेस क्या gaming कर सकते हैं, बहुत ही माइनर सा फील होगा, वो भी शायद आप ज़्यादा दिन खेलोगे तो आपको आदत हो सकती है। डिपेंड्स कि आप, I hope मैं समझा पाया हूँगा। तो ये काम कर रहा है। लेकिन एक चीज़ आपको याद रखना है कि ये वन प्लस के साथ ही एक्यूरेसी इतनी अच्छी से मिलती है, अदर जैसे ये इसी बड से कनेक्टेड रहेगा बट उसमें लेटेंसी मिलेगी, वहां पर आप gaming को उतने अच्छे से टारगेट नहीं कर पाओगे जैसे बाकी बड्स में मिलते हैं वैसे ही इसमें मिलेगा। लेकिन वन प्लस वाले अगर gaming करना चाहते हो, दिस इज फॉर यू. और फीचर्स की बात करें भाई, वन प्लस का डिवाइस है तो एक और फायदा है, जैसे इसको आप कनेक्ट करते हो ना, यहीं पे जाके आपको इसके सारे फंक्शन देखने को मिल जाते हैं। नॉइस कैंसिलेशन ऑन ऑफ करना है, ईयरबड के कंट्रोल, और यहाँ से आपका बैटरी दिखा देगा लेफ्ट और राइट कितनी बैटरी परसेंटेज है इनमें, सब पता लग जाएगा आपको बेसिकली। जैसे भाई सिंगल टैप करना है तो नेक्स्ट सॉन्ग आ जाए, डबल टैप करना है पीछे चला जाए, ट्रिपल टैप करना है तो इस तरीके से आप पूरा कस्टमाइज कर सकते हो जो भी आपको music सुनना है। सेम राइट में कंट्रोल कर पाओगे। वॉल्यूम को अप एंड डाउन करने का ऑप्शन आपको नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पर आपको इन ईयर डिटेक्शन वाला जो ऑप्शन अगर आप सोच रहे हैं वो देखने को मिल जाएगा। अगर वन प्लस का डिवाइस नहीं है तो हे मेलोडी ऐप आता है, इसके अंदर जाके आपको सारा ऑप्शन कंट्रोल करने का ऑप्शन मिलेगा। तो मैं यहाँ पे सारे स्पेसिफिकेशन नहीं बताऊंगा, ये जो बेसिक स्पेसिफिकेशंस है ना वो सारे आपके सामने मेंशन है। मेन मैं बताने जा रहा हूँ इसका भाई कॉलिंग का क्या हाल है, music का क्या हाल है, कि क्या ये फाइव थाउजेंड यानी कि पाँच हज़ार रुपये का वर्थ है। वैसे पाँच हज़ार डायरेक्ट प्राइस है अमेजोन पे, थोड़ा बहुत कार्ड डिस्काउंट अलग से अप्लाई हो जाता है। वैसे तो मैं कॉलिंग के लिए हम लोग पंखा वगैरह चला के टेस्ट करके दिखाते हैं, बट डोंट वरी, यहाँ पे मैं वीडियो को लंबा नहीं खींचना चाहता, काफ़ी अच्छे से कॉलिंग हो जाएगी। Music का हाल कैसा है? Music में इसमें अगर आप सॉन्ग सुनते हैं, लाउडनेस तो कुछ ज़्यादा ही भरा हुआ है इसके अंदर, मतलब मुझे नहीं लगता आपको कभी सेवेंटी परसेंट से ऊपर जाके सुनने की जरूरत पड़ेगी। और बेस भी इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा है, और बेस भड़कीले वाला नहीं लगा मुझे, लेकिन बेस हाई है। और कई सारे music प्रोडक्ट में क्या होता है कि बेस जब बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं तो वोकल्स दब जाते हैं। वोकल्स मतलब जैसे आप मूवी देख रहे हैं या फिर कुछ, या फिर कोई बात कर रहा है भाई गाने में, पता लगे ढोल तो बहुत तेज़ बज रहे हैं, सिंगर नहीं बज रहा सही से। <laughs> इन शॉर्ट ये उनके लिए हो जाता है, जैसे कुछ लोग बेस काफ़ी पसंद करते हैं बट वोकल्स वगैरह बहुत सारे में दब जाता है, वो मज़ा नहीं आता। लेकिन यहाँ पे वोकल्स ट्रेबल वगैरह जो है ना काफ़ी बैलेंस होके आता है। हल्का सा वोकल डाउन मुझे फील हुआ क्योंकि बेस इतना ज़्यादा है, बट इतना ज़्यादा डाउन नहीं है, ओवरऑल अच्छा है। इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन वगैरह भी यहाँ पर पता लग जाता है कि क्या कैसे चल रहा है। और एएनसी का क्या हाल है आपको पता है, पाँच हज़ार रुपये के बड्स आते हैं नॉर्मली, ये सब ना महंगे वाले बड्स में थोड़ा ज़्यादा बेटर काम करता है। पाँच हज़ार में बहुत ज़्यादा अच्छे एएनसी वाले देखने को नहीं मिलते। तो एएनसी ऑफ कर सकते हो, मैक्सिमम है, नॉइस कैंसिलेशन है और ये ट्रांसपेरेंसी है। मैक्स नॉइस कैंसिलेशन पे आपको मैक्सिमम जो भी इसकी पावर है वो दिखाएगा कितना कट कर सकता है। तो कट करता कितना है, हम्म ये कर जाता है कट, मतलब जैसे जिस रेट में ये आता है उस हिसाब से ए भी जैसे एसी चल रहा है, दो तीन नंबर पे फैन चल रहा है, ब्लोअर वगैरह चला के मैंने देखा, और जो मैंने एक दो टेस्ट करके देखे इस प्राइस में बिल्कुल उनसे पीछे नहीं लगा मुझे। इट्स गुड, काफ़ी बैलेंस सा लगेगा आपको ये हर तरफ से, मुझे ऐसा सा लगता है ये वाले बड्स। बस आई विश ये वाला ना मैट फिनिश में आया होता, यही वन प्लस नाइन आर टी वाला फील इस पर आ जाता भाई साहब, क्या ही स्वाद था। और ओवरऑल थर्टी एट आवर्स का बैटरी क्लेम करता है ब्रांड। अब मैं दो दिन से टेस्ट कर रहा हूँ, अब मैंने पूरा खाली नहीं किया, लेकिन ब्रांड जितना क्लेम करते हैं थोड़ा बहुत आप कम भी अंदाजा लगाओगे तो भी अच्छा बैटरी बैकअप है। इट डिपेंड्स कि भाई आप कितना ज़्यादा लाउड सुनते हैं, मैक्सिमम पे लेके जाते हैं। और फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन भी है, दस मिनट चार्ज करके पाँच घंटे चल जाता है। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर दी गई हैं। तो मैंने ना सारे एक्सप्लेन कर दिया। मेन वैसे मेरे को टेस्ट करना था इसका gaming मोड कैसे काम कर रहा है, तो वन प्लस में कैसे काम कर रहा है वो दिखाया मैंने, नॉन वन प्लस डिवाइस में कैसे काम कर रहा है वो दिखाया मैंने, music वगैरह सारा कुछ। आई होप आपको एक आइडिया तो लग ही गया होगा इस प्रोडक्ट का। ओवरऑल मुझे सही लगा, आपको आई होप वीडियो भी सही लगी होगी। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।